Of two problems which is actually based on symmetric coefficients. Symmetric coefficients के अंदर बेसिकली क्या करते हैं हम लोग, देखो अब हम क्या दिमाग लगाएंगे, एक्स स्क्वायर से डिवाइड करेंगे, एक्स स्क्वायर से डिवाइड करने के बाद ऐसा लिखेंगे, है ना। अब ध्यान से देखिएगा अब क्या करूंगा मैं। अब x plus one by x को अगर मैं टी मान लूं तो ये x square plus one by x square क्या आ जाएगा, टी स्क्वायर माइनस टू। तो ये क्या आ गया, t square plus k t plus nine is equal to zero. ठीक है, t square plus k t plus nine equal to zero. अब देखो बहुत सिंपल सी बात है, अगर आपको चार रियल रूट चाहिए, बेसिकली रियल रूट कैसे आता है, देखो x plus one by x को आपने टी माना है, तो आपका जो पहला क्वेश्चन है ना, ऑल रूट्स आर रियल, इसमें क्या होना चाहिए, ये greater than equal to two आ जाना चाहिए। अगर ये greater than equal to two आ जाएगा तो रियल रूट आ जाएंगे आपके। ठीक है, समझ में आ रही है ना बात आपको कि अगर x plus one by x greater than equal to two है, अब देखो प्रोडक्ट ऑफ रूट नाइन है, तो इसके दोनों रूट या तो पॉजिटिव होंगे या नेगेटिव होंगे, दोनों रूट या तो पॉजिटिव होंगे या नेगेटिव होंगे, और k इसका मतलब एक सिमेट्रिक एक्सप्रेशन आएगा और मॉड के ही दे रखा है, मॉड के ही सब जगह दे रखा है, तो मैं क्या करूंगा, इसके रूट पॉजिटिव ही मान लूंगा, तो k लेस देन जीरो हो जाएगा। तो मैं क्या कंडीशन लगाऊंगा केवल कि इसके दोनों root basically greater than two हो जाए। दोनों रूट अगर greater than equal to two है इस क्वाड्रेटिक के, तो डिस्क्रिमिनेंट इसकी कंडीशन क्या होगी दोस्तों, दोनों root greater than equal to two है, तो f of two greater than equal to zero होना चाहिए। ठीक है, एफ ऑफ टू मतलब four plus nine plus two k greater than equal to zero, मतलब के, मैंने के को लेस देन जीरो अज्यूम किया है, ठीक है, के को लेस देन जीरो अज्यूम किया है, तो के माइनस थर्टीन, तो k greater than equal to minus thirteen by two हो जाएगा। मॉड ले लेंगे फिर इसको, है ना। डिस्क्रिमिनेंट आपका greater than equal to zero है, तो k definitely greater than equal to mod k greater than equal to six, discriminant से आ जाएगा आपका, mod k greater than equal to six discriminant से आ जाएगा। ठीक है ना। अब k आपका ग्रेटर देन इक्वल टू यहाँ पे, और फिर जो वर्टेक्स है ना आपकी, वर्टेक्स क्या आएगी माइनस के बाई टू, वो आपकी दोनों root greater than equal to two है, याद रखिएगा। तो k basically less than equal to minus four आ गया। यहाँ पे k less than equal to minus six है, k less than equal to minus six, k greater than equal to minus thirteen by two, k less than equal to minus four. इन तीनों कंडीशन को अगर मैं कंबाइन करूंगा ना तो ये आ जाएगा। तो नाइन्थ का तो ए आंसर आ गया, नाइन्थ का ए आंसर आ गया, राइट।
हाँ लोकेशन ऑफ रूट, बिल्कुल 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 यही करेंगे एलविश, बिल्कुल सही जा रहे हो आप, आपने जो सोचा है वो बिल्कुल सही सोचा है, ठीक है। Location of root, अब दो रूट रियल के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक रूट माइनस टू से टू के बीच में लेना पड़ेगा और एक रूट टू से बड़ा या टू से छोटा लेना पड़ेगा, ठीक है। तो आप सिंपली क्या करोगे, इसके लिए एक रूट टेंथ वाले क्वेश्चन के लिए, टेंथ वाले क्वेश्चन के लिए आप क्या करोगे, f of two into f of minus two less than zero कर दोगे। इससे इंश्योर हो जाएगा कि एक ही रूट आपका नेगेटिव आ रहा है। तो आपका अब ये क्या है, t square plus k t plus nine है, तो टू डाला तो आपने कितना आएगा, thirteen plus two k into thirteen minus two k less than zero, right. तो ये कितना आ जाएगा, टू के मतलब four k square minus one sixty nine greater than zero. तो two mod k greater than thirteen आ गया, तो mod k basically greater than thirteen by two आ गया, ठीक है। तो ए ऑप्शन इसका आंसर आ जाएगा। समझ गए ना आप लोग? इस तरीके से इस क्वेश्चन को अप्रोच करना पड़ेगा। लोकेशन ऑफ रूट का एक अच्छा वेरिएशन है इसके अंदर, लोकेशन ऑफ रूट तो लग ही रहा है बट उसका एक वेरिएशन भी लग रहा है, है ना। वेरिएशन कर दिया हमने, जहां पे आपको पहले Symmetric Coefficient की कहानी लगानी पड़ेगी, x plus one by x को टी मानना पड़ेगा, फिर आपको याद रखना पड़ेगा कि x plus one by x की range greater than equal to two या less than equal to minus two होती है। तो this this question is a brilliant question in this sense. तो यही JEE Advanced की क्रक्स होती है यार, जहां पे तीन चार पांच क्वेश्चन मिक्स हो जाते हैं और बढ़िया तरीके से आप लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे हम लोग। I hope आपको समझ में आ गए।